नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूं Karishma Kaushik और आप सभी दर्शकों का astro Tak चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। astro tak को देखने के लिए TAK App ज़रूर डाउनलोड करें, साथ ही साथ फेसबुक से आप astro tak को देख सकते हैं तो लाइक कमेंट शेयर फॉलो ज़रूर करें और बेल आइकन प्रेस करके यूट्यूब पे ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसके अलावा आपके मन में किसी भी तरह का प्रश्न है अपने जीवन से संबंधित तो आप मुझसे जुड़ सकते हैं www.astrotak.com पे लॉग ऑन करके। यहाँ पर जुड़ के आप मुझसे प्रश्न पूछ सकते हैं कॉल के द्वारा भी, और अपना प्रश्न आप मुझे लिखकर भी भेज सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे तीन मुखी रुद्राक्ष की। रुद्राक्ष की हम चर्चा कर रहे हैं लगातार, और रुद्राक्ष जो होते हैं कई प्रकार के होते हैं, कई मुखी के होते हैं, तो इसीलिए हर एक मुखी का अपना ही महत्व माना जाता है। कहा जाता है कि रुद्राक्ष जो धारण करता है उसके ऊपर भगवान शिव की और माता गौरी की कृपा बनी रहती है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि रुद्राक्ष जो है वो उत्पन्न हुआ भगवान शिव के आंसू से। तो भगवान शिव के आंसू से उत्पत्ति हुई रुद्राक्ष की, और रुद्राक्ष जो होते हैं हर अलग-अलग मुखी के हर एक परेशानी को समाप्त करने में, सफलता दिलाने में काम आते हैं। तो आज हम बात करेंगे इसी प्रकार तीन मुखी रुद्राक्ष की कि तीन मुखी रुद्राक्ष आपको किस तरह से आपके जीवन में सफलता दिला सकते हैं और साथ ही साथ इसके क्या-क्या लाभ होते हैं जो आपको अगर किसी भी तरह की परेशानी हो रही है तो उससे आपको छुटकारा दिलाएंगे। तो सबसे पहले जो लोगों वे मेष, वृश्चिक या धनु राशि से जुड़े हुए हैं या इन तीनों का ही कोई लग्न है, यानी मेष का अगर लग्न है या राशि है, या वृश्चिक लग्न राशि है, या फिर अगर धनु लग्न या राशि है, तो आपके लिए तीन मुखी रुद्राक्ष जो है बहुत ही ज्यादा लाभकारी साबित होगा। इसके अलावा अगर आपकी कुंडली में सूर्य या मंगल से संबंधित किसी भी प्रकार का दोष उत्पन्न हो रहा है या आपको ये अशुभ प्रभाव दे रहे हैं तो भी तीन मुखी रुद्राक्ष आप लोगों के लिए काफी हद तक लाभकारी होगा। इसके अलावा तीन मुखी रुद्राक्ष को धारण करने के बहुत सारे लाभ हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि पेट से संबंधित प्रॉब्लम आपको निरंतर लगी आ रही है और आप कितना भी मेडिकेशन ले लें मगर पेट से संबंधित परेशानी आपको चलती रहती है और खाने से भी जुड़ी हुई परेशानी आपको चलती रहती है, यानी आपने खाना खाया और डाइजेस्ट नहीं हो, यानी पाचन शक्ति अगर आपकी कमजोर, कमजोर है तो तीन मुखी रुद्राक्ष जो है सबसे अधिक आपके लिए लाभकारी साबित होगा। वहीं पे अगर देखा जाए तो कुछ लोगों का ऐसा कहना होता है कि हमें किसी ना किसी तरह के कामों में रुकावटें आती हैं, ऑब्स्टेकल्स बहुत जल्दी जल्दी आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमारा कोई भी कार्य जो है वो पूरा नहीं हो पाता है। तो इसके लिए तीन मुखी रुद्राक्ष जो है सबसे अधिक सर्वश्रेष्ठ साबित होता है। जितनी भी परेशानी आपको कार्य करते समय आती है, अड़चने आती हैं, रुकावटें आती हैं, ये सभी चीजें जो है तीन मुखी रुद्राक्ष समाप्त करता है। इसके अलावा बहुत ही कॉमनली लोग बोलते हैं कि पता नहीं कौन से जन्म के पाप हमें भुगतने पड़ रहे हैं, तो अगर आपको ऐसा लगता है कि पास्ट लाइफ में या पास्ट आपकी किसी भी चीज़ में कोई भी परेशानी हुई है, या अगर आपको पर्सनली ऐसा लगता है कि हो सकता है पिछले जन्म के कोई परेशानी आपको, कोई ऑब्स्टेकल्स जो है इस जन्म में भुगतने पड़ रहे हैं, तो इसके लिए भी तीन मुखी रुद्राक्ष जो है बहुत ज़्यादा लाभकारी साबित होता है। पास्ट लाइफ जो होती है वो भी बेहतर कर देता है और इसके साथ साथ हमारे जीवन में जो भी बाधाएं आ रही होती है वो भी समाप्त करता है। तो तीन मुखी रुद्राक्ष को धारण करने से आपको इन सब चीज़ों में लाभ प्राप्त होता है। इसके अलावा अगर देखा जाए, आप सोशल लाइफ से जुड़े हुए हैं, मान सम्मान की प्राप्ति चाहते हैं, तो जो तीन मुखी रुद्राक्ष होता है वो आपको मान सम्मान की भी प्राप्ति दिलवाता है। अगर आप राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हैं तो आप लोगों के लिए तीन मुखी रुद्राक्ष जो है बहुत ही ज़्यादा लाभकारी साबित होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं आप जो है बहुत तेजी से प्रगति कर पाएंगे और अपने जीवन में मान सम्मान की प्राप्ति भी कर पाएंगे। इसके अलावा जिन लोगों को ऐसा लगता है वो एनर्जेटिक नहीं रहते हैं, यानी ऊर्जावान नहीं है, तो उन लोगों के लिए भी तीन मुखी रुद्राक्ष काफी हद तक लाभकारी रहेगा, क्योंकि इसको धारण करने से व्यक्ति के अंदर ऊर्जा उत्पन्न होती है, जिसकी वजह से उसका लेथार्जिकनेस यानी जो आलसीपन होता है वो समाप्त होता है और ऊर्जावान हो जाता है व्यक्ति। तो हर कार्य जो है बहुत ही तेज गति से और सही समय पर कर लेता है। इसके अलावा फेस पे यानी चेहरे पे जो है व्यक्ति के तेज आता है, जिसकी वजह से व्यक्ति के अंदर कहीं ना कहीं आकर्षण भी उत्पन्न होता है। तो इसीलिए व्यक्ति का जो सोशल सर्कल होता है, और अगर आपके अंदर ये भी शिकायत है कि आपसे रिश्ते जो हैं वो सही तरह से नहीं बनते हैं, टूट जाते हैं या आपके पास लोग नहीं आते हैं, तो इसके लिए भी तीन मुखी रुद्राक्ष सबसे अधिक लाभकारी साबित होगा। तो तीन मुखी रुद्राक्ष आप धारण कर सकते हैं अगर आपको इन चीज़ों से संबंधित परेशानी है। स्पेशली उन लोगों के लिए तो लाभकारी होगा ही होगा जिन लोगों के लिए मैंने बताया कि आपका लग्न या राशि मेष, धनु या वृश्चिक है, तो आप लोगों के लिए तो लाभकारी होगा ही होगा। तो ज़रूर धारण करें तीन मुखी रुद्राक्ष। इसके साथ साथ इसको धारण करने की विधि क्या है, आपको सोमवार के दिन इसको दूध और गंगा जल से धो करके, इसको एनर्जाइज करके, अभिमंत्रित करके आपको इसको धारण करना है भगवान शिव का नाम लेते हुए। और इसके साथ साथ जब आप इसको धारण करेंगे तो त्रिदेव का नाम लेंगे, क्योंकि रुद्राक्ष को धारण करते हुए आप त्रिदेव का नाम लेते हैं यानी ब्रह्मा, विष्णु, महेश, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा खास होगा और आपके जीवन में भगवान विष्णु, ब्रह्मा, महेश तीनों की ही कृपा बनी रहेगी, त्रिदेव की कृपा बनी रहेगी। तो इस तरह से सोमवार के दिन आप भगवान शिव का और त्रिदेव के मंत्रों का जप करते हुए इस रुद्राक्ष को धारण करें लाल रंग के धागे में या सफेद रंग के धागे में।
ऐसा करना आपके लिए बहुत ही खास होगा। मगर इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें कि जो रुद्राक्ष आप धारण करें वो अभिमंत्रित करके ही धारण करें, तभी ये आपको सही तरह से लाभ पहुंचा पाएगा। इसके अलावा अगर आप पहले से ही रुद्राक्ष धारण कर रखा है आपने, तो अगर वो किसी भी प्रकार से टूट गया है या खंडित हो गया है तो इसको फौरन उतार देना चाहिए, नहीं तो ये अशुभ प्रभाव देना शुरू कर देता है। तो इन कुछ खास चीज़ों का ध्यान रखना है आपको और तीन मुखी रुद्राक्ष यदि धारण करना चाहते हैं अपनी समस्या के अनुसार तो आप धारण कर सकते हैं, आपको अवश्य ही लाभ प्राप्त होगा। तो और भी ऐसे विषय लेकर के आऊंगी मैं, और भी अलग-अलग रुद्राक्ष की हम बात करेंगे केवल astro tak पे। देखते रहिए astro tak और मुझसे जुड़ने के लिए W W W dot astro tak dot com पे लॉग ऑन करना ना भूलें। इसके साथ ही साथ मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय श्री राधे।